एक बार से जलाप प्रिश्वासन और नेगम के दावों की पोल खुलती नजर आ रही है दोसर कुशालपुर का तुलसी नगर इलाखा पीलिया की चौपेट में हैं जहां से दस बच्चों को पीलिया होने का मामला सामने आया जिनका इलाग जारी है मामले की जानकारी में आने के बाद आनन फानन में स्वास्ति विभाद में और चारिक शिवर लगाया जिसे दो बज़े बंद कर दिया गया शिवर में पहुंचे विशेशग के डॉक्चर और महामारी विशेशग्यों का कहना है कि पीलिया फैलने की खबर मिलते ही शिवर है पीलिया के मामला सामने आने एक बाद स्वास्विभाग अलर्ट हुआ और आज यहां केम्प लगाने पहुंचे है इस वक्त हमारे साथ महामारी विशेशग्यों और डाक्टर साव हमारे साथ मौजूद है और कुछ यहां के इस थानी नागरिक भी है इसे जानते हैं कि क करने आरे हैं सर अज केम्प लगाया है क्या कुछ कारण था करने हम को मैदानी स्वास्व कारे करता और अर्बन स्वास्व के इंद्र के द्वारा जनकारी मिली कि कुछ लोगों को पीलिया की सिकाया थे तो उसके बाद हमारा सबसे बड़े लिए पनते कि तुरंत वहां पे कॉम्बेट टीम को बेजा जाए जैसे कि डॉक्टर साहब लोग तुरंत वहां पे एक्टिव हुए और सर्वेय काम चालू किये तो अभी तक हमको इसको हम तो सस्पेक्ट बोल रहे है इसका जांच वाइरल मर्कर के लिए मेडिका को लिज जा रहा है साथ ही हम लोग यहां को संदिहासपत की अःल हिफ्फल बेजा गया है यह पीか में को रोकने के लिए क्लिया की के लिए क्या कुछ heritage बताया जा रहा है कि पानी के बारे में उनको क्या परहिज रखना है पiphden को साफ पानी इस्तमाल करता है पानी में क्लोरीन की गोली का इस्तमाल करें पानी को स किसे दूशीत पानी शे होता है कैबरा में से आपके साथ सत्या राजपूर स्वराज एक्स्प्रेस रायपूर